जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम लोग <clears throat> नेटवर्क एनालिसिस के अपने अगले टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। हमने KVL, KCL, नेटवर्क टर्मिनोलॉजी और चार प्रकार की थ्योरम हमने देख लिया था। उसके आगे बढ़ते हैं। ये सारा काम हमने कब किया था? जब हमारे सर्किट में डीसी सर्किट है। और पहली बात, दूसरी बात यह है कि उसमें कौन सा सोर्स लगा है? इंडिपेंडेंट सोर्स। ठीक, अब हम यही सारी चीज़ें डिपेंडेंट सोर्स के थ्रू देखेंगे बारी बारी से। ठीक है, तो आज शुरू करने से पहले आपको याद दिला दें कि आपको इसके पहले KVL, KCL की इक्वेशन बनाना आ गया होगा, नोडल एनालिसिस अप्लाई करना आ गया होगा और उनको यूज करके थ्योरम्स के क्वेश्चन सॉल्व करना आ गया होगा। ठीक है, अगर इतना आता है, कम से कम बेसिक KVL और KCL इक्वेशन लिखना आता है, तब हमारी आगे की जर्नी आसान होगी। ठीक है, तो अगर नहीं किए हैं तो उसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं KVL and KCL in DC circuit with dependent sources. अगर हमारे पास सर्किट में इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट दोनों सोर्सेज लगे हों तो हमारे पास सर्किट में KCL और KVL ये इक्वेशंस हमें लगाने आना चाहिए। ठीक, डिपेंडेंट सोर्स कितने टाइप के आते होते हैं ये मैंने बता रखा है आपको। डिपेंडेंट सोर्स चार टाइप के, current dependent current source, current dependent voltage source, voltage dependent voltage source और वोल्टेज डिपेंडेंट करंट सोर्स। ठीक, करंट डिपेंडेंट करंट सोर्स का एग्जाम्पल क्या था? बीजेटी। ठीक, इसका एग्जाम्पल क्या था? वोल्टेज डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स का इसका एग्जाम्पल था transformer. Current dependent voltage source का क्या एग्जाम्पल था? प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ये था एफईटी।
और वोल्टेज डिपेंडेंट करंट सोर्स का एग्जाम्पल था op amp operational amplifier used as transconductance. ठीक, चलिए अब हम इनकी एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। इसमें सीखने को कुछ नहीं है क्योंकि KVL और KCL इक्वेशन आपको पहले से सिखा चुके हैं। हम डायरेक्ट क्वेश्चन से समझेंगे तो हमारे लिए आसान चीज़ें आसान नहीं होंगी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन में ये है आपका इंडिपेंडेंट करंट सोर्स, इसके क्रॉस जो वोल्टेज है उसको हमने नाम दिया Vx। इस वोल्टेज पर ये डिपेंड कर रहा करंट सोर्स। हमने कैसे पहचाना करंट सोर्स? क्योंकि ये एरो बना है और हमने डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट के टर्मिनोलॉजी जब पढ़ रहे थे तो उसमें बताया था कि जो इंडिपेंडेंट सोर्स होता है वो गोले में दिखाया जाता है और डिपेंडेंट सोर्स हमेशा इस सिंबल में। ठीक, अगर इसमें प्लस माइनस है तो मतलब ये वोल्टेज सोर्स हुआ, और अगर इसके अंदर एरो है तो इसका मतलब ये करंट सोर्स हुआ। तो ये करंट सोर्स है, किस पर डिपेंड कर रहा? वोल्टेज पर। तो एग्जाम्पल किसका है? Current voltage dependent current source. ठीक, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसमें हमें क्वेश्चन पूछा क्या है कि आई ए, आई बी और आई सी की वैल्यू निकालिए। आई सी नहीं दिया गया, मान लेते हैं आई सी ये है। ठीक, बात समझ में आ गई? ठीक है, अब क्या करते हैं, अभी तक हमने KVL, KCL, nodal analysis ये सारी चीज़ें पढ़ी हैं। अब हमें इन्हीं का इस्तेमाल करके इस सर्किट को सॉल्व करना है। ठीक है, अब ध्यान से ये देखना है कि इस ब्रांच में एक ही करंट फ्लो होगी और इस ब्रांच में करंट क्या फ्लो हो रही है? आईबी। तो आईबी की वैल्यू किसके इक्वल है? पॉइंट वन वी एक्स। लेकिन पॉइंट वन वी एक्स किधर जा रही है? आईबी के अपोजिट डायरेक्शन में, तो इसको मान लेते हैं माइनस। ठीक, अच्छा, इसके क्रॉस वोल्टेज वही होगा जो इसकी पैरेलल ब्रांच के क्रॉस है। क्यों? क्योंकि दोनों ब्रांच क्या हैं? पैरेलल में। तो we x की वैल्यू इसके इक्वल हो जाएगी एटीन आई ए।
एटीन आई ए के अक्रॉस हो जाएगी वी एक्स की वैल्यू। अब ध्यान से देखिए, ये सभी नोड और ये सभी नोड ये एक ही हैं। यहाँ पर तीन अलग अलग नोड जो दिखाई दे रही हैं जंक्शन, वो सारी क्या हैं, एक ही हैं। क्योंकि क्यों? क्योंकि उनका पोटेंशियल क्या है, एक ही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई भी सोर्स नहीं लगा। तो अगर मैं यहाँ का वोल्टेज we x मानूं तो इस पूरे नोड का वोल्टेज होगा we x और यहाँ का होगा जीरो। तो मैं नोडल एनालिसिस अप्लाई कर देता हूँ। नोडल एनालिसिस अप्लाई करूँगा तो आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट। तो V x by minus zero divided by eighteen plus V x minus zero divided by nine. और यहाँ से कौन कौन सी करंट जा रही है, प्लस जा रही है आई बी और प्लस जा रही है टू एम्पियर। आ कौन सी रही है, five point six ampere. Equation first, I B की वैल्यू क्या है, minus zero point one V X, ठीक, यहाँ पर पुट कर दीजिए। जब आप पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, three V x by eighteen minus point one V x is equal to five point six minus two. क्या मिला, three V x minus one point eight V x divided by eighteen is equal to three point six. ये क्या मिला, one point two V x divided by eighteen is equal to three point six. तो V x is equal to क्या मिला, फिफ्टी फोर वोल्ट। अगर वी एक्स की वैल्यू फिफ्टी फोर वोल्ट मिल गई, वी एक्स हमारा क्या मिला, फिफ्टी फोर वोल्ट। अगर वी एक्स की वैल्यू फिफ्टी फोर वोल्ट मिल गई तो आई ए के क्रॉस कितनी करंट फ्लो होगी, fifty four divided by eighteen, three ampere.
I B minus zero point one V X मतलब minus five point four ampere. Minus क्या इंडिकेट कर रहा है कि आई बी की डायरेक्शन अपोजिट होगी, मतलब ऊपर की ओर जाएगी आई बी, और मैग्नीट्यूड क्या होगा 5.4 एम्पियर। आई सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये सभी ब्रांचेस पैरेलल में है, तो आई सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, V X divided by nine, six ampere. ठीक, आई सी की वैल्यू आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, यहाँ पर नोडल एनालिसिस अप्लाई कर दीजिए, ठीक, या KCL जिसे आप कहते हैं। KCL में क्या कह रहा है कि इस नोड पर आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट। तो इस नोड पर आ कौन सी करंट रही है, मैं दूसरी पेन से देख रहा हूं इसको। इस नोड पर आ कौन सी करंट रही है, इस नोड पर आ रही है 5.6, बाकी स, अच्छा दूसरी एक और आ रही है पॉइंट वन वी एक्स, ये पहुंच रही है करंट। और जा कौन सी रही है, minus two minus I A minus I C, हमें आई सी ही निकालना है। तो 5.6 आ रही है और कौन सी आ रही है, पॉइंट वन वी एक्स। जा कौन सी रही है, minus two minus I A minus I B minus I C is equal to zero. K C L यही कहता है। तो यहाँ से आई सी की वैल्यू क्या मिल जाएगी, 3.6 plus point one V X minus I A minus I B, 3.6 plus 5.4 minus I A की वैल्यू क्या मिली 3 और आई बी की वैल्यू क्या मिली 5.4, वो भी सॉरी ये आई बी आपका दो बार लग गया है, ये I B point one V X के ही बराबर है तो ये दो बार लिख गया है। तो ये कितना हुआ, 3.6 प्लस 5.4 माइनस आई ए आई ए की वैल्यू है थ्री और ये है टू, तो ये कितना हो गया? Nine point zero minus five कितना हो गया? चार एम्पियर। ये आपका आंसर। ठीक, 5.6 इनकमिंग है, पॉइंट वन वी एक्स ये आ रही है नोड के अंदर, जा कौन सी रही है? आई ए और टू। ठीक, five point four, three point six, I A की वैल्यू थ्री, सॉरी ये 5.6 होगा। किसी भी मेथड से निकालेंगे आंसर सेम निकलेगा। यहाँ से आ रहा था छः एम्पियर और यहाँ पर आ रहा था फोर एम्पियर, तभी मुझे डाउट हुआ कि ये कुछ गड़बड़ है। तो फिर क्या हो गया, eleven minus five, six ampere. तो चाहे आप यहाँ पर KCL अप्लाई करके कर लीजिए या डायरेक्ट कर लीजिए, बात एक ही है। ठीक है, तो इन क्वेश्चंस में क्या करना है, कुछ नहीं करना, केवल और केवल आपको KVL की इक्वेशन, नोडल एनालिसिस अप्लाई करना या KCL की इक्वेशन अप्लाई करना आना चाहिए बस। आपको सिर्फ ये देखना है कि इसमें अननोन कितने हैं, जितने अननोन हैं उतनी इक्वेशन आपको बना देनी है और सॉल्व कर लेना है, आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इस टेन ओम में फ्लो होने वाली करंट है I one. ठीक, यहां पर है वोल्टेज थर्टी वोल्ट, इस नोड से इस नोड के क्रॉस एक डिपेंडेंट करंट सोर्स है जिसकी वैल्यू है fifteen I one. I one क्या है, यहाँ पर फ्लो होने वाली करंट। अगर ये करंट चेंज होगी तो यहाँ पर ये वाले करंट भी चेंज हो जाएगा। ये है थर्टी ओम, ये है फोर्टी ओम, और फोर्टी ओम के क्रॉस जो वोल्टेज माना है वो माना है we x. हमें we x की वैल्यू चाहिए। ठीक, तो we x की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, कुछ शॉर्टकट है, शॉर्टकट चलिए यहाँ से I one है, मान लेते हैं अलग ब्रांच में करंट, वो I one है, यहाँ पर फ्लो हो गई आई, तो यहाँ पर क्या गई, I mine I one minus I. इस पर आप KCL अप्लाई करेंगे। I one पहुँच रही है करंट, इसमें से आई निकल गई तो बची कितनी, I one minus आई। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हो गया, आई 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 में से पंद्रह आई इधर चली गई, तो इस, इस वाले ब्रांच में कितनी गई, आई माइनस पंद्रह I one. यहाँ पर पंद्रह I one पहुंची और यहाँ पर I one minus आई आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर करंट कितनी इकट्ठा हो गई, पंद्रह I one plus I one minus I, तो कितना हो गई, सोलह I one minus आई, सोलह I one minus आई इधर जाएगी। और जब आप इनको और इनको ऐड करेंगे तो आपको नेट करंट वही मिलेगी जो वहाँ से आ रही थी। अगर I one इधर से आ रही थी तो इधर से I one जाएगी। तो जब आप इनको ऐड करेंगे यहाँ पर, तो क्या ऐड करेंगे, आई माइनस पंद्रह I one और फिर ऐड कीजिए सोलह I one minus आई, तो आपको क्या मिलेगा, I one, और वही I one current जा रही है। आपके पास अननोन कितने हैं इसमें, एक तो है आई, दूसरा है I one, इसके अलावा और कोई भी है नहीं है। आई और I one ही आपके पास दो अननोन है, आपको दो ही इक्वेशन बनानी है। जैसे ही I one और आई मिल गया तो हमें यहाँ का वोल्टेज चाहिए we x, तो we x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, रेजिस्टेंस इनटू फ्लो होने वाली करंट, और उसमें फ्लो होने वाली करंट कितनी है, sixteen I one minus I. ये हमारा आंसर होगा, ठीक। तो निकाल लेते हैं, चलिए इक्वेशन बनाइए। इक्वेशन बनाते हैं, पहले तो ये वाला लूप लेते हैं, इधर वाला ये, तो 80 से स्टार्ट करते हैं, तो क्या लिखेंगे, 80 minus ten I one minus twenty I minus thirty I minus fifteen I one is equal to zero. Equation first, हमारा लूप कंप्लीट हो गया। केवीएल इक्वेशन निकालना आपको बताए थे, जो इक्वेशन निकालना बताए थे जिस तरीके से, बस वही इक्वेशन हमने अप्लाई कर दिया। उसके बाद बड़ा वाला लूप लेते हैं बाहर का, ये इक्वेशन फर्स्ट हो गई। इसको पहले वो करेंगे सिंप्लीफाई, चलिए सिंप्लीफाई कर लेते हैं, पहले लगा लेते हैं दूसरे, दूसरी इक्वेशन, उसके बाद करते हैं। दूसरी इक्वेशन करते हैं eighty minus ten I one minus, battery के किस टर्मिनल पर पहुंचे, माइनस पर, तो minus thirty minus forty, forty में कौन सी करंट फ्लो हो रही है, sixteen I one minus I is equal to zero. Equation two, two equation two unknown, हमें आई वन और आई की वैल्यू चाहिए। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, तो क्या लिखेंगे, eighty is equal to I one के टर्म कितने हैं, ten I one plus twenty I plus thirty I minus four fifty I one. ठीक, तो कितना हो गया, fifty I minus four forty I one is equal to eighty. Ten से डिवाइड कर दीजिए तो eight is equal to five I minus forty four I one. ये आपकी एक इक्वेशन हो गई। दूसरी इक्वेशन, दूसरी इक्वेशन ये है दूसरी इक्वेशन, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, eighty plus minus ten I one plus thirty minus six four zero I one plus forty I is equal to zero. तो ये हो गया one one zero is equal to six fifty I one minus forty I, तो eleven is equal to minus four I plus sixty five I one. ठीक, ये इक्वेशन टू। ठीक, टू इक्वेशन टू अननोन। अब इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लीजिए। जब मैट्रिक्स फॉर्म में लिखेंगे तो फाइव माइनस फोर्टी फोर और minus four sixty five, I I one is equal to eight eleven. Matrix form से सॉल्व करना आपको बताए थे। इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकाल लीजिए मैट्रिक्स के, तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, five into five, Cramer's rule हम अप्लाई कर रहे हैं, तो डी की वैल्यू क्या आ गई, वन फिफ्टी वन। डी वन की value eight eleven minus forty four sixty five, तो डी वन की वैल्यू क्या आ गई, एक हज़ार चार। डी टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, डी टू की वैल्यू आ जाएगी five minus four eight eleven eighty seven. तो आई की वैल्यू क्या मिल जाएगी, डी वन बाई डी, और I one की वैल्यू क्या मिल जाएगी, D two by D. तो I one की वैल्यू क्या मिली? एक हज़ार चार divided by one fifty one, sorry I की वैल्यू। और I one की वैल्यू क्या मिली? Eighty seven divided by one fifty. I और I one पता चल गया, आई और I one पता चल गया तो वहाँ पर जा कर के पुट कर दीजिए। और जब वहाँ पर पुट करेंगे तो we x की वैल्यू कितनी निकलेगी? V x is equal to निकलेगा forty sixteen into I one की value eighty seven one fifty one minus I की वैल्यू एक हज़ार चार डिवाइडेड बाई वन फिफ्टी वन। इसको सॉल्व कर लीजिएगा और जो आए वही आपका आंसर है। कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछ लीजिए। फर्स्ट टाइम मैंने ये इक्वेशन आपको सॉल्व करके दिखाया है, अदरवाइज आप ही को सॉल्व करने को देते थे और <clears throat> आशा ही करते हैं कि आप सॉल्व करते होंगे। अगर नहीं करते होंगे तो वो आपकी मर्जी है। क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम आपको देना है। ठीक, बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप ये समझ रहे होंगे कि सबका बेसिक एक ही है, KVL और KCL। अगर वो लगाने आता है तो उन्हीं इक्वेशंस को खाली तोड़ना मरोड़ना रहता है बस, और कुछ नहीं रहता। यहाँ पर आपको क्या कह रहा है? यहाँ पर कह रहा है आपको I one की वैल्यू निकालना, इस ब्रांच में कितनी करंट फ्लो हो रही है। इस फोर ओम के अक्रॉस जितना भी वोल्टेज ड्रॉप होगा उसका नाम दिए हैं we x, और वही उतने ही वोल्टेज का ये है वोल्टेज सोर्स जो कि इस वोल्टेज we x पर डिपेंड कर रहा है। हमें क्या निकालना है? I one की वैल्यू। तो I one की वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले we x निकालते हैं, और we x निकालने के लिए क्या करेंगे, हम्म, यहाँ पर क्या कर दीजिए, KVL अप्लाई कर दीजिए। तो फाइव माइनस बैटरी के किस टर्मिनल पर पहले पहुंचे, माइनस पर, उसका मैग्नीट्यूड कितना है टू we x, फिर यहाँ पर V x is equal to zero.
यही आएगा। तो कितना हो गया? Five plus two V X minus V X is equal to zero. तो five plus V X is equal to zero, तो V X is equal to minus five. V X minus five होने का क्या मतलब है कि इस वोल्टेज की पोलरिटी क्या है? रिवर्स है, मतलब प्लस की जगह माइनस होगा और माइनस की जगह प्लस होगा। ठीक, चलिए अब हमें क्या करना है, अगर यहाँ पर आई वन फ्लो हो रही है तो यहाँ पर भी I one आ रही होगी, क्योंकि एक ये पूरी ब्रांच सीरीज में है, एक ही करंट फ्लो होगी। ठीक, तो अगर मैं KVL इक्वेशन लगाता हूँ तो five minus minus two V X minus two into I one minus three is equal to zero. तो ये कितना हो गया? Five plus two V X minus two I one minus three is equal to zero. Five V X की वैल्यू रख दीजिए तो minus ten minus two I one minus three is equal to zero. तो minus five minus three is equal to two I one. तो I one की वैल्यू क्या मिली? माइनस फोर। ठीक है, कोई दिक्कत? अगर कोई दिक्कत हो तो पूछ लीजिए। इसको एक दूसरे तरीके से भी किया जा सकता था। अगर मैं यहाँ पर करंट I one मानूं, लेकिन उससे कुछ मांगने से कोई फ़ायदा नहीं है। दूसरा एक नोडल एनालिसिस से भी इसको किया जा सकता था, किया जा सकता था, बिल्कुल किया जा सकता था। अगर नोडल एनालिसिस से यहाँ पर मैं अप्लाई करता, यहाँ का वोल्टेज है we x, तो यहाँ पर करंट क्या हो जाती? V X minus three divided by two, और we x की वैल्यू क्या है? माइनस फाइव, तब भी आपकी करंट की क्या वैल्यू आती? माइनस फोर एम्पियर। उससे भी हो सकता था।
माइनस का क्या मतलब है कि करंट अपोजिट डायरेक्शन में है, और फोर उसका क्या है, मैग्नीट्यूड। ठीक, बात समझ में आ गई? कहीं कोई डाउट हो तो पूछिए। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सिक्स एम्पियर करंट सोर्स के क्रॉस हमने वोल्टेज क्या माना है, वी एक्स। ठीक, इस थ्री ओम के क्रॉस करंट आई है और इस करंट पर ये वाला करंट सोर्स डिपेंड कर रहा है। ठीक है, ठीक, हमें निकालना है वी एक्स की वैल्यू। ठीक है, क्वेश्चन बहुत ही आसान है। ये पूरी नोड एक ही है, ये भी एक है, सबका वोल्टेज एक ही होगा, इनका इधर का और उधर का, वहां का उस पूरे सभी जंक्शन का नोड वोल्टेज एक ही है और इधर की सारे नोड का वोल्टेज एक ही है। ठीक, इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ये सिक्स और सिक्स पैरेलल में है तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ जाएगा थ्री, और थ्री और फिफ्टीन एट आ जाएगा। ठीक, तो इस पूरे ब्रांच का रेजिस्टेंस है एट ओम। ये सारी ब्रांच पैरेलल में है, पैरेलल में वोल्टेज इक्वल होते हैं। अगर एक ब्रांच के अक्रॉस वोल्टेज है we x तो सभी ब्रांच के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा, we x. तो यहाँ पर हम नोडल एनालिसिस अप्लाई कर देते हैं। तो जाने वाली करंट यहाँ पर है we x और यहाँ पर है जीरो। तो ब्रांच में कौन कौन सी करंट जाएगी, V X by three plus V X by nine, ये जाने वाली करंट है, और इधर से जाने वाली करंट क्या हो जाएगी, we x by, ये होता है एट नहीं एट्टीन ओम, पंद्रह है वो, तो ये हो जाएगा वी एक्स बाई एट्टीन। ये तीनों ब्रांच में करंट आउट गोइंग है, फोर भी यहाँ से जा रही है, आ कौन सी रही है, एक सिक्स आ रही है और दूसरी आ रही है पॉइंट नाइन आई। अब ध्यान से देखिए यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप कितना है, we x, तो we x की वैल्यू क्या है, थ्री आई, तो आई की वैल्यू क्या है, वी एक्स बाई थ्री। यहां पर पुट कर दीजिए, जैसे ही पुट करेंगे क्या मिलेगा ये? Six V x plus two V x plus V x divided by eighteen is equal to two plus point three V x. ये क्या हो गया? V x by two minus point three V x is equal to two. तो ये कितना हो गया? Point four V x divided by two is equal to two. तो V x is equal to क्या मिला? टेन वोल्ट। ये आपका, कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछ लीजिए, अगर दिक्कत ना हो तो सबसे पहले इक्वेशन बनाना स्टार्ट कर दीजिए। कभी भी क्वेश्चन देख करके घबराना नहीं है, कुछ ना समझ में आए तो KVL और KCL ही ढूंढना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना। क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा आपका गलत हो सकता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। तो कभी भी कॉपी पेन चलाने में, कुछ एक दो पेज वेस्ट करने में, रफ करने में संकोच मत कीजिए, क्योंकि हिट एंड ट्रायल जब भी आप प्रैक्टिस करेंगे उसी से आप सीखेंगे और वही चीज़ें आपको याद रहेंगी, ठीक है। तो KVL और KCL dependent source में कैसे अप्लाई होता है सर्किट में, ये आप जान गए। आगे अगर कोई क्वेश्चन है तो देख लेते हैं, नहीं तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे सुपरपोजिशन थ्योरम, और वो थ्योरम कैसी होगी डिपेंडेंट सोर्स के साथ। डिपेंडेंट सोर्स अगर सर्किट में प्रेजेंट हो तो थ्योरम कैसे अप्लाई करते हैं। सभी का बेसिक यही है कि आपको KVL और KCL, मतलब KVL और नोडल एनालिसिस आपको आनी चाहिए। अगर वो इक्वेशन आप नहीं लगा पा रहे हैं तो फिर आपको दिक्कत होगी, तो उनकी अभ्यास खूब कीजिए, स्वस्थ रहिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। बस इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।